तो अब हम लोग क्या देखेंगे, पावर देखेंगे। तो आपके पावर कितने तरीके के होते हैं, तीन तरीके के। फर्स्ट क्या आपका एक्टिव, Reactive और Apparent पावर। तो हम लोग क्या, अ, इस एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। मान लो कि आपके पास क्या एक, एक मग है, आपने क्या किया, आपने कोल्ड ड्रिंक डिमांड की, राइट, आपने कोक डिमांड किया, आपने बोला कि मुझे पूरा पूरा मग चाहिए। लेकिन क्या होता है, अगर आप जैसे ही कोक डालते हो तो ऊपर में क्या भर जाता है आपका, फोम भर जाता है, राइट, फोम होता है, राइट। यहाँ तक तो आपका कोल्ड ड्रिंक आ गया, ऊपर में क्या आ गया आपका, आपका फोम आ गया। तो आपका डिमांड क्या था कि आपको पूरा मग भर के चाहिए था, लेकिन आपको दिया तो पूरा पूरा भर के मग ही दिया गया था, लेकिन उसमें से क्या होता है, इतना तो आपका क्या हो जाता है, इतना जो पार्ट है आपका वो क्या होता है आपका फोम होता है, और आपको बस कोल्ड ड्रिंक कितना मिल पाता है, बस इतना ही मिल पाता है, राइट। आपने बोला था पूरा मुझे भर, पूरा मग भर के चाहिए कोल्ड ड्रिंक, आपको कोल्ड ड्रिंक पूरा मग भर के दिया जाता है, लेकिन क्या होता है जैसे ही आप कोल्ड ड्रिंक को डालते हो अपने ग्लास में या मग में, तो क्या होता है उसमें फोम भी होता है, राइट। तो आपका क्या यहाँ तक ही आपका क्या हो गया, कोल्ड ड्रिंक हुआ और ऊपर में क्या भर गया आपका मग भर, म-, फोम भर गया। तो आपको दिख तो रहा है कि हाँ पूरा कोल्ड ड्रिंक आपको भर के दिया गया, लेकिन क्या हो गया, जो फोम है वो तो आपके लिए क्या है, एज अ वेस्टेज है, उसे, उसे पियोगे थोड़ी, वो तो बाद में ख़त्म ही हो जाएगा। आपको बस मिला कितना, बस इतना मिला, राइट। आपने डिमांड क्या किया था, पूरा मग भर के किया था, लेकिन आपको मिला कितना, इतना, और वेस्टेज कितना गया, इतना गया। आपको दिया तो गया था पूरा मग भर के, लेकिन क्या हो गया आपका ये वाला पार्ट क्या हो गया, वेस्टेज हो गया, बस यूजफुल कितना हुआ, बस यही पार्ट आपका क्या हुआ, यूजफुल हुआ, राइट। तो एक्टिव पावर क्या होता है आपका, तो फर्स्ट क्या आपका एक्टिव पावर, इसमें मेजर किसमें करते हैं, किलो वॉट में करते हैं, राइट। तो ये क्या होता है आपका यूजफुल पावर होता है, राइट। यूजफुल पावर द, ये आपका क्या हो जाएगा, आपका जो एक्टिव पावर होगा वो कितना होगा, यूजफुल पावर, मतलब आपको दिया तो पूरा गया था लेकिन आपने यूज कितना किया, बस इतना ही पार्ट किया, उसे हम लोग क्या कहेंगे, एक्टिव पावर कहेंगे, ट्रू पावर कहें-, कहेंगे, राइट। तो ये क्या होता है, energy that doing work, right. Energy that doing work is called active power, right. And this is the part you want. आप क्या करते थे, यही जो पार्ट था जो आप क्या कर रहे थे, चाह रहे थे, राइट। यहाँ तक समझ में आ गया। उसके बाद आपने यहाँ पे जो फोम देख रहे हो आप, ये जो फोम है ये आपका क्या हो गया, एज अ वेस्ट ही गया ना, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, Reactive पावर कहते हैं। इसे क्या कहते हैं हम लोग, Reactive पावर कहते हैं, राइट। Reactive पावर इसमें किसमें मेजर करते हो आप, किलो वॉर में मेजर करते हो, राइट, के वी ए आर में, राइट, किलो वॉर में। तो ये क्या होता है, फोम आपका क्या होता है, ये वेस्टेज, वे, वेस्टेड पावर होता है और the lost power, wasted power और लॉस्ट पावर, ठीक है।
समझ गए? तो ये क्या होता है कि it is energy being produce that is that that is not doing any work right ये आपका एनर्जी इतना प्रोड्यूस तो किया गया, लेकिन ये आपका किसी पार्ट किसी में भी पार्ट नहीं लिया तो उस उस पावर को क्या कहते हैं हम लोग? Reactive पावर कहते हैं। बेसिकली ये पावर क्या होता है? जैसे आपका हीट होता है वाइब्रेशन होता है तो मान लो कि हीट को प्रोड्यूस करने के लिए हीट तो खुद पे खुद प्रोड्यूस नहीं होगा, उसे प्रोड्यूस करने के लिए कुछ ना कुछ तो पावर लगेगा राइट अगर आपका कोई मैकेनिकल इक्विपमेंट्स है तो उसमें क्या वाइब्रेशन वगैरह भी होते हैं तो उसे वाइब्रेशन भी प्रोड्यूस करने के लिए आपको कुछ ना कुछ एनर्जी चाहिए होती है राइट तो उसके लिए जो पावर लगता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? Reactive पावर कहते हैं। ये क्या होता है? वेस्टेज पावर होता है लॉस्ट पावर होता है which is not doing any work right आपका कोई वर्क नहीं करता है, ये जिसे हम लोग प्रोड्यूस करते हैं लेकिन कोई वर्क नहीं करता है तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? Reactive पावर कहते हैं राइट आपने डिमांड तो पूरे मग की की थी, आपको मिला भी, लेकिन क्या हो गया, इतना पार्ट आपका वेस्टेज गया तो उसे ही हम लोग क्या कहेंगे, वैसे ही पावर को क्या कहेंगे हम, Reactive पावर कहेंगे राइट उसके बाद क्या हो जाता है आपका, Apparent पावर Apparent पावर ये किसमें मेजर करते हैं, केवीए में मेजर करते हैं राइट अगर आपको ना इसमें दे, क्वेश्चन में दे रखा हो, आपको बताया नहीं गया ना गया हो कि एक्टिव है, Reactive है या फिर एपरेंट है, तो आप यूनिट देख के पता कर लोगे। अगर एक्टिव होगा तो किलो वाट, अगर Reactive होगा तो किलो वॉर होगा, अगर आपका सॉरी Apparent पावर होगा तो क्या होगा, केवीए होगा, राइट। तो बेसिकली आपका Apparent पावर क्या होता है, power which is demand, right. जो आपका पावर डिमांड किया गया है, जो पावर सप्लाई किया गया है आपका, उसे हम लोग क्या कहते हैं, एक्टिव पावर कहते हैं। सप्लाई तो हमें दिया तो पूरा गया था, लेकिन हमारा यूजफुल कितना हुआ, बस इतना पार्ट यूजफुल हुआ और इतना पार्ट क्या हो गया, वेस्टेज गया। तो वैसे पावर जितना आपने पावर डिमांड किया था, जितना आपको मिला है, वो क्या कहलाता है आपका, Apparent पावर कहलाता है, राइट। और जो पावर आपका यूज आया उसे क्या कहते हैं हम लोग, एक्टिव पावर। और जो आपका पावर वेस्टेज गया उसे क्या कहते हैं हम लोग, Reactive पावर कहते हैं, राइट। यहाँ तक I hope कि यहाँ तक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा इस एग्जाम्पल से, राइट। तो जो आपका एक्टिव पावर जो आपका एक्टिव पावर होता है वो क्या होता है आपका, active power which is actually used in a circuit. तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाता है आपका, एक्टिव पावर का फॉर्मूला आपका क्या हो जाता है, P equals to क्या हो जाएगा, V I cos phi, right. ये क्या होता है आपका, वी आई कॉस फाई होता है, राइट। इसे कैसे डिनोट करते हो आप, पी से। तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक्टिव पावर, राइट। उसके बाद आपका जो Reactive पावर होता है वो क्या होता है आपका, बताओ, Reactive पावर क्या हो जाता है, Reactive पावर का फॉर्मूला क्या होता है, किससे डिनोट करते हो आप, क्यू से डिनोट करते हो आप इसे, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, V I sine phi, right, V I sine phi. और ये क्या होता है आपका एपरेंट पावर का क्या फॉर्मूला हो जाता है, एपरेंट पावर क्या होता है आपका, एपरेंट पावर आप किससे डिनोट करते हो, एस से डिनोट करते हो, और एस क्या हो जाता है, वी आई। इसका फॉर्मूला क्या होता है, वी आई होता है, राइट। और ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा एपरेंट पावर, राइट। यहाँ तक समझ गए? I hope कि आपको सारा ये आ, आ, मतलब आपने सबने समझ लिया होगा। अब देखो हम लोग पावर ट्रायंगल कैसे बनाते हैं। अगर इन तीनों पावर को एज अ एक ट्रायंगल के थ्रू आपको रिप्रेजेंट करना हो तो कैसे रिप्रेजेंट करोगे? देखो अगर हमने कंसिडर कर लो कि एक आपका क्या है, इंडक्टिव सर्किट है, राइट। इंडक्टिव सर्किट में क्या हो जाता है आपका, इंडक्टिव सर्किट है तो यहाँ पे क्या होगा, करंट लैग्स वोल्टेज। यहाँ पे करंट क्या करेगा, वोल्टेज को लैग करेगा। तो मैंने क्या किया, ये आपका एक वोल्टेज ड्रॉ किया, राइट, और ये आपका क्या कर रहा है, करंट है जो वोल्टेज को क्या कर रहा है, फाई एंगल से क्या कर रहा है, लैग कर रहा है, राइट। समझ गए यहाँ तक? तो अब एक बात बताना, आप एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लो यहाँ से ऐसे करके, राइट। तो आपको एक ट्रायंगल आपने जब ड्रॉ किया तो आपको बताना है कि ये यहाँ से यहाँ तक ये वाला पार्ट क्या होगा, ये वाला पार्ट क्या होगा, और ये वाला, ये वाला पार्ट आपका क्या है, ये तो आपको पता है, ये क्या आपका आई है, ये क्या हो जाएगा बताओ। यहाँ देखो ये ट्रायंगल में मान लो कि ये आपका क्या है, A B C, in triangle, in triangle A B C, right, in triangle A B C आपका क्या हो जाएगा, कॉस फाई क्या हो जाएगा बताना, कॉस फाई क्या लिखोगे, बेस, बेस क्या आपका A B upon hypotenuse, hypotenuse आपका क्या है ए सी, राइट। तो आपको क्या निकालना है, ए बी की लेंथ निकालनी है, तो ए बी यहाँ से क्या हो जाएगा, ए बी इक्वल्स टू क्या लिखोगे, A C into cos phi, right. A C की लेंथ कितनी है आपकी, आई दे रखा है, आई क्या हो जाएगा, आई इंटू कॉस फाई। तो यहाँ से यहाँ तक ये आपका क्या हो जाएगा, आई कॉस फाई हो जाएगा, राइट, समझ गए, आई कॉस फाई हो गया। तो यहाँ से मैं लिख देती हूँ, यहाँ से ये हो जाएगा आई कॉस फाई, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये वाली लेंथ निकालनी है, तो ये कैसे निकालोगे, अगेन निकालो, तो यहाँ से देखो आप क्या लिख सकते हो, साइन फाई आपका क्या होता है बताना, साइन फाई क्या हो जाएगा, साइन फाई जो होता है वो क्या हो जाता है आपका परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कितना है B C upon hypotenuse, hypotenuse आपका कितना है ए सी, राइट। तो आपका क्या हो जाएगा, आपको ए बी की लेंथ निकालनी है, तो ए बी क्या हो जाएगा, ए बी इक्वल्स टू क्या होगा, A C into sine phi, right, A C into sine phi. A C की लेंथ कितनी आपको दे रखी है, आई, क्या हो जाएगा आई साइन फाई, राइट। तो इसकी लेंथ क्या होगी आपकी, आई साइन फाई, ये हटा देती हूँ मैं यहाँ तक, समझ गए। आगे तो ये आपका क्या है, आई कॉस फाई, ये क्या आपका आई साइन फाई, ये क्या आपका आई है, समझ गए। तो ये देखो एक बार मैं फिर से अच्छे से ड्रॉ कर देती हूँ। तो यहाँ से आपका क्या बन गया, ये ये आपका ट्रायंगल आ रहा था, राइट। ये आपका क्या था, I cos phi, I sine phi, और ये क्या था आपका वी, सॉरी ये क्या था आपका आई, और यहाँ से एंगल कितना था आपका फाई। अब मैं क्या कर रही हूँ, सब में ना वी से मल्टीप्लाई कर देती हूँ। यहाँ पे भी वी से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे भी वी से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे भी वी से मल्टीप्लाई कर दो। तो अब देखो आपने जब वी से मल्टीप्लाई किया तो क्या आपको ये कुछ फॉर्मूला दिख रहा है, V I into cos phi, ये क्या होता है आपका active power, V I into sine phi, ये क्या होता है आपका Reactive पावर, और V I into cos V, V, V I क्या होता है आपका, ये होता है एपरेंट पावर, राइट। तो ये आपका क्या बन गया, पावर ट्रायंगल बन गया। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका एक्टिव पावर, ये हो जाएगा एपरेंट, और ये क्या हो जाएगा आप, सॉरी ये हो जाएगा आपका Reactive पावर, ये क्या हो जाएगा आपका Apparent पावर, राइट। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, पावर ट्रायंगल बना सकते हो, समझ गए। तो एक बार मैं फिर से इसे अच्छे से ड्रॉ कर देती हूँ। यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस तरीके से मैं यहाँ पे कर दिया मैंने। तो नीचे वाला क्या था आपका एक्टिव पावर, ये क्या था आपका Reactive पावर, ये क्या था आपका Apparent पावर। तो बताना, और ये एंगल कितना था, कॉस फाई था। तो आपका पावर फैक्टर क्या होता है, cos phi, right. Cos phi क्या हो जाएगा आपका, और पावर फैक्टर मैंने क्या बोला था, it is a ratio of apparent power, sorry it is a ratio of active power upon apparent power. तो कॉस फाई आप क्या लिख सकते हो, P base upon hypotenuse, right. इसीलिए क्या हो गया था ये पावर फैक्टर किसका किसका रेशियो होता है, आपके एक्टिव पावर का और किसका, Apparent पावर का, राइट। तो यही पावर फैक्टर का आप क्या करोगे, फॉर्मूला याद रखो क्या होता है, आर अपॉन जेड, ये भी क्या होता है आपका पावर फैक्टर ही होता है, राइट, समझ गए। तो ये था आपका पावर फैक्टर और आपके तीन powers, active power, reactive power और Apparent पावर।